कुल्लू में अब 14 व 17 जून को होगा 18 से 44 वर्ष के लोगों का टीका करन जिला कुल्लू में अब 14 व 17 जून को एक बार पिर से 18 से 44 साल आयू वर्ष के लोगों का कोरोना टीका करन किया जाएगा वही अपकी बार स्वास्थ विभाग के द्वारा स्वास्थ केंद्रों की संख्या को भी बढ़ाया गया है ताकि अधिक से अधिक लोगों को कोरोना वैक्सीन की डोज मिल सके वही 48 घंटे पहले अब कोरोना वैक्सीन के लिए आनलाइन बुकिंग भी शुरू कर दी जाएगी वियो जिला कुलूमे में 18 प्लस के लोगों के लिए दोनों दिन 17 माइनस 17 स्थानों पर टीका करण किया जाएगा कोरोना वैक्सीन के नोडल अधिकारी डॉक्टर अतुल गुप्ता ने बताया कि 18 प्लस आयूबर्ग लोगों के लिए स्लाट बुके गनिवार्य है बिना बुकिंग के कोई भी टीका नहीं लगाया जाएगा पहले की तरह निर्धारित तिथी से दो दिन पहले दोपहर दो दशमलव तीन शून्य बजे से तीन बजे के बीच कोविन वैबसाइट पर स्लाट बुक किये जा सकते हैं डॉक्टर अतुल गुप्ता ने बताया कि वैक्सीन के लिए 18 से 44 वर्ष की आयूवालों के लिए सोमवार वबीरवार का दिन तै किया गया है 45 वर्ष से अधिक आयूवालों और वैक्सीन के लिए निर्धारित अग्रिम पंत्ती कार्यकरताओं में शामल लोगों को पहले की तरहते किये गए दिन में वैक्सीन लगाई जाएगी गौर रहे कि मई माह में भी सरकार के द्वारा 18 से 44 साल आयूवार्ग के लोगों के लिए कोरोना वैक्सीन के लिए स्लॉट बुकिंग की व्यवस्था की थी वहीं अब जून माह में एक बार फिर से एक सब्ताह में दो दिनों के लिए यह बुकिंग शुरू की गई है ताकि जिला कुलू में लोग कोरोना वैक्सीन की गोज ले सके हैं की जानकरी आपको मुहियक रादी जाएगी कुलू से आपका फैसला टीवी के लिए धनेश गौतम की रिपोर्ट